कि जब भी मैं फुल सेल की कंस्ट्रक्शन पढ़ रहा था, ठीक है भाई, ये अभी पिछला रिवर्ट करवा रहा हूं आपको, रिवीजन करवा रहा हूं एक प्रकार से, याद करना भाई। देख जब मैंने आपसे बात करी तो मैंने कहा था यार कि मान के चल अगर मुझे फुल सेल कंस्ट्रक्ट करना है तो उसमें क्या था, सिंपल मैंने वायर के थ्रू क्या जोड़ दिया था, बीच में साल्ट ब्रिज लगा दिया था, ऐसे मैंने दो डब्बों को जोड़ दिया था रे। बात समझ में आ रही है भाई? अब मैंने क्या कहा था, मैंने कहा था कि ये एक एनोड कंपार्टमेंट है। क्या है भैया ये? ये एक एनोड कंपार्टमेंट है और ये एक कैथोड कंपार्टमेंट है। सुनना रे, ठीक है। अब बात ये फंसती है कि अगर इसको मैं बोलता हूं तो मैंने दूसरा इसको डिफाइन किया था क्या, ऑक्सीडेशन हाफ सेल, और इसको मैंने क्या डिफाइन किया था, तो इसको मैंने डिफाइन किया था रिडक्शन हाफ सेल। बात समझ में आ रही है रे? अगर मैं इसको ऑक्सीडेशन हाफ सेल बोलूं तो इसकी मैंने रिएक्शन क्या बताई थी आपको, सिंपल बताया था कि जिंक सॉलिड होगा और वो क्या करेगा रे, Z N two positive aqueous में कन्वर्ट होगा। कब, दो इलेक्ट्रॉन को निकाल के। ये कौन से दो इलेक्ट्रॉन जो इसके आउटर मोस्ट वैलेंस जो सेल होगी उसमें क्या होंगे, प्रेजेंट होंगे रे। अगर मैं यहां पे बात करूं तो मैंने आपको बताया था कि इसके केस में क्या होगा, कॉपर टू पॉजिटिव टू इलेक्ट्रॉन खाएगा और कॉपर सॉलिड में जा रहा होगा। इसी प्रोसेस को मैंने क्या बोला था, रिडक्शन हाफ सेल पे होने वाली प्रोसेस बोला था, जिसको मैं क्या बोलता हूं, कैथोड का, कैथोड की प्रोसेस बोलता हूं रे। बात समझ में आ रही है भाई? कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब यह है कि ये जो ऑक्सीडेशन हाफ सेल है या ये जो रिडक्शन हाफ सेल है, ठीक है भाई, मैंने कल क्या कहा, मैंने कल कहा, यहां पे देखना भाई, मैंने कल कहा कि अगर मुझे Enode Cell निकालना है तो मुझे एनोड भी चाहिए और मुझे कैथोड भी चाहिए रे। सुनना भाई, ठीक है। लेकिन मान ले अगर मेरे पास क्या है, सिर्फ एनोड ही है।